जेहिं दोस्तों स्वागत थे आपका हमारी यूटूब चैनल में आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए आपर जूनियर हाई स्कूल साहिक अध्यापक भरती परिच्चा के लिए प्रेक्टेस सेट आठ इसके पहले के प्रेक्टेस सेट आपके लिए आप हमारे यूटूब चैनल पर जाएए प्लेलिस्ट पर जाएए वहाँ पर आप देख सकते हैं और यहाँ पर अगर आपको किसी भी कॉस्चर में कोई भी डाउट रहे तो आप हमसे कमेंट करके पूँ सकते हैं और यहाँ पर सभी लोग वीडियो को लाइक कर लें और अगर आप च नींद लाल को आजा और यह नींद लाल को आजा उसको करके प्यार सुलाजा और प्रियोक्त काब पंतियां ने मिलिकत में ऐसी किसकी हैं यह काब पंतियां बताने हैं आगरी आपके लिए बताने कि कितने कॉस्चिन आप से यहाँ पर सही बनी हैं तो यह जो काब पंतियां किसकी है हरिवाद आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नमबर आपका भी राइट आंसर है कॉस्चिन नमबर आपका दो पूँचा है जियून जनपद प्रवंद काभी की रचिनकार कौन है प्रेमधन या दिनकर बल क्रिश्न भट्टी या नराला तो question number 2 का आपका जो सही answer है question number 2 का right answer होगा आपका विकल्प number 1 प्रेमधन आपका यहाँ पर right answer है question number 3 क्या पूँचाए निम्लेकेत कभियों में से कौन अकबर के दरवारी कभी नहीं थे question number 3 है महत्वपूण है और 3 का right answer है आपका अकबर के दरवारी कभी नहीं थे question number 4 क्या पूँचाए किसे पत्रिका को बीशवी सतापदी की आरंबिक चरण का विस्व कोस कहा गया है तो किस पत्रिका को सरस्वती को बाला बोधनी हरिश्चंद्र चंद्रिका या ब्रह्मान तो आपके हैं पर question number 4 जो right answer होगा चार का वह आपका सरस्वती विकल्प नंबर एक right answer है मोची राम किस की कवीता है सुदाम पांडे या रगबीर सहाई नागरजोन या अग्ये तो question number 5 का answer बताना है कि मोची राम किस की कवीता है तो question number 5 का right answer आपका यहाँ पर है सुदाम पांडे विकल्प नंबर आपका एक यहाँ पर सही answer है सुदाम पांडे आपका right answer है बिल्कुल सही भारत वर सोननती कैसा हो सकती है कि यह जो है किसका निवन्द संग्रे है यह आपके लिए बताना है निवन्द रचना है किसकी निवन्द रचना है यह बताना है तो आपके यहाँ पर question number 6 का right answer है कि जो निवन्द रचना है यह भारत यंदू की है किसकी है भारत यंदू यानि की विकल्प नंबर डी right answer है बताना है, साथ का सी राइट आंसर है, खालिस्तान पर मनुविकार भरा जाएगा है, यहाँ पर तो मनुविकार विकल्प नमबर सी राइट आंसर होगा, कॉश्य नमबर आठ क्या पूंचा है, हट कर बेठा चांद एक दिन, माता से बोला, सिलबा दो मा मुझे, उनका मौट एक जिंगोला, और पर अब तक आप पंतियां किसकी हैं, यह आपके लिए बताना है, मादरी बर्मा, सुवेद्रा कुमारी चौहान, रामधारी से इंदिनकर, मेहतिलिशनल गॉप्ते, तो कॉश्य नमबर आठ का, यहाँ पर आपका सही आंसर है, कि यह जो पंतियां है, व विदा की रचिना है, किस विदा की रचिना है, यह बताना है, तो आपके यहाँ पर सही आंसर है, यह किस विदा की रचिना है, गीती नाठ है, संस्मरन अपन्यास निवन्दे, तो कॉश्य नमबर नो का आपका जो सही आंसर है, भै आपका गीती नाठ है, विकल्प नमबर आमीर खुसरो यह आपके यहाँ पर 4 विकल्प है विकल्प है question no, 10 आंसर बताना है और qa right answer होगा यह अमीर खुसरो की पंघ्रोव की है यह विकल्प nl ड राइट ऐकर आंसर है question no 11 पूउचा है आपसे यहाँ पर निमने लिखे त्साहिक्तिकारों में से सबसी कम आयू किस की रही नए सबसी कम आयू बताना है तो जैसंकर प्रिसाद या गजानन माधा मुक्तिवोद प्रियम चंद्र या भारतेंदू अंदू हर्षचंद्र कौस्चन्र नमबर 11 है महत्तुपुन कॉस्चन है और इसका जो सही आंसर है कॉस्चन नमबर ग्यारा का बहे क्या तो ग्यारा का राइट आंसर डी यानि की भारतियंदू हरिस्चंद्र आपका सही आंसर है लाल तारा की रचिनाकार कौन है question number 12 का right answer बताना है लाल तारा की रचनकार कौन है तो बारा का आपका सही answer रामरक्ष बैनिपुरी निराला ओदैसंकर भट्टे या रियोद तो आपका रामरक्ष बैनिपुरी विकल्प नमबर ए आपके हैं पर सही answer दिनकर की प्रिशिद्ध काभी किरती रसमी रती की कतावस्तु कहां से लीगें है तो यह आपके लिए बताना है to question number 13 का right answer क्या होगा क्या है right answer तो विकल्प नमबर आपका यहाँ पर महा भारा सही answer होगा डी विल्कुल सही दियो выбus किसके जीवन से संबंदित प्रवंद्ध काभवे है सिव, राम, कृष्ण या इंद्र तो question number 14 का सही answer बताना है कि देवकरित, देवचरित जो है एक इसके जीवन से संबंदित प्रबंद काब्ब है यह आपके लिए याद रखना है एक प्रबंद काब्ब है और किसके जीवन से संबंदित है तो 14 का भी राइट आंसर है कृष्ण आपका राइट आंसर यहाँ पर है question number 15 है सीता को परधानेता देखा लिखा गया काब्ब सीतायन की रचेता कौन है नाबादास, जानकी, रसक सरन या पॉलंकी, राममूर्ती या रामपिरिया सरन तो question number 15 का आपका जो सही आंसर है 15 का विकल्प नंबर आपका रामपिरिया सरन आपका राइट आंसर यहाँ पर है question number 16 पूँचा है कि माईकेल मदुसूदन दत्तिकरित मेगनात बद का हिंदी अनुवाद किस ने किया तो question number 16 का सही आंसर बताना है तो question number 17 का सही आंसर बताना है 17 का राइट आंसर होगा यह पृषद रचिना है कौन सी है वह पृषद रचिना रामधारी सहन दिन करकी तो आपका राइट आंसर होगा औरवसी औरवसी आनि कि विकल्प नंबर आपका यहाँ पर बी राइट आंसर है बिल्कुल चाहीं विकल्प नंबर बी राइट आंसर है question number 18 क्या पूँचा है धर्मबीर भारती की काप विक्रति है कनुप्रिया में किसका बंडन है तो जो कनुप्रिया है धर्मबीर भारती की विक्रति है और इसमें बंडन किया गया है रादा की नवीन रूप मीरा या सीता का दोख या रशिग प्रिया तो question number 18 का answer होगा, इसमें जो बर्णन क्या गया है, वह क्या गया है किसका, रादा के नभीन रूप, तो विकल्प number 1 आपका यहाँ पर सही answer है, question number 19 क्या है, निमलिकित में से कैसे रचिनाकार ने अपना लेखन गद्दे तक ही सीमित रखा है, तो वह रचिनाकार बताना है, ज यहनों ने अपना लेखन जो है, वह गद्दे तक ही सीमित रखा है, राम बिलास सर्माने, प्रेम चंद्र, राम चंद्सुकल नगेंद्र, तो question number 19 का आपका जो सही answer है, 19 का आपका विकल्प number C right answer है, बिल्कुल सही, प्रेम चंद्र आपका यहाँ पर सही answer है, विकल्प number C right answer है, सोई पलास दहकेंगे, सीर्षक, नवगीत, संग्राई की रचनाकार कौन है, तो question number 20 आपका जो सही answer होगा, इसका, नची केता, महिस्वर्त तवारी, संभुनात, यह से, माल विये, तो question number 20 का आपका जो सही answer है, question number 20 का right answer क्या होगा, तो बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, तान, भारत, तान, या, बेदेही बनवास, तो सुरी धरपाटक द्वारार रचित नहीं है, तो इनके द्वारार जो रचित नहीं है, वह कौन नहीं है, तो आपका यहाँ पर सही answer है, एक कैस का विकल्प नमबर, डी, बेदेही बनवास, आपका सही answer यहाँ पर होगा, question number 22 पूँचा है, चंडी चरितर किसकी विसेश्ट साहितिक रचिना है, तो गुरु गोबंद से हैं, या रामदा से, या अरजुन से हैं, या अंगद, तो question number 22 है, और 22 का जो सही answer है, वह आपके लिए बताना है, तो 22 का आपका सही answer होगा, यहाँ पर विकल्प नमबर एक यान आनी, तो आपका 23 का जो सही answer है, वह आपके हैं पर 23 का right answer, विकल्प नमबर एक यानि की खड़ी बोली आपका सही answer यहाँ पर है, question number 24 है, इनमेंसे कौन सा सुमिलत नहीं है, सुमिलत नहीं पूँचा है आप से यहाँ पर, तो सुमिलत नहीं है, तो कौन सा नहीं है, तो द्यात्रा धर्म वीर्भारती, रिन जल धन जल प्रभाकर माचवे, जुलूस रुका है, वेवे की राय या दूपानों की वीच रांगी रागव, तो इनमेंसे सुमिलत नहीं पूँचा है आप से, तो नहीं में आपका 25 का right answer होगा, विकल्प नमबर आपका, भी रिन जल प्रभाकर माचवे, इसो मिलत नहीं है, कौश्चन नमबर आपका 26, बोलती प्रित्मा की रशिनाकार कौन है, पदम सें सर्मा है, बनार सी दास, चतुरबेदी, सिराम सर्मा या सिट गो बिंद दास, कौश्चन नमबर 26 का answer यहाँ पर बताना है, मत तुपुन कौश्चन है और 26 का आपका जो सही answer है, सिराम सर्मा, बोलती प्रित्मा की रशिनाकार है, सिराम सर्मा, कौश्चन नमबर 27 क्या पूँचा गया है, नहीं है, देखिए, नहीं पूँचा है, नहीं है, तो कौश्चन नमबर 27 का right answer, बे दिन बे लोग, इसमिर्ती की रेखाएं, अतीत के चलचेत्र या पत्के सांथी, तो कौश्चन नमबर 27 का आपका जो सही answer है, बै क्या है, तो 27 का right answer है, बे दिन बे लोग, बे दिन बे लोग, आपका विकल्प नमबर 1 यहाँ पर सही answer, बे दिन बे लोग, कौश्चन नमबर 28 क्या पूँचा है, महादेवी जी ने, किस रच सुपक्चियों की रेका चेत्र प्रस्तुत किये हैं, महादेवी बर्मा जी ने, बै किये हैं, किस में, 28 का D, मेरा परिवार आपका सही answer होगा, कौश्चन नमबर 29 पूँचा है, नमलिकित में से कौन सुमेलित है, सुमेलित है, पूँचा है, आप से यहाँ पर, तो कौश् प्रसाद प्रेमचंद्र हरिवाद, कौश्चन नमबर 30 का अंसर बताना है कि ठेट हिंदी में उपन्यास लिखनी वाले कौन है, तो ठेट हिंदी में जो उपन्यास लिखनी वाले हैं, बै हैं हरिवाद, विकल्प नमबर D, आपका राइट आंसर 30 का D, बिल्कुल सही, कौश्य नमबर 31 है, और 31 का आपका जो सही आंसर है, 31 का मनुबेग जाने का आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, विकल्प नमबर D, आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिहारी सच सही में 2 हैं, तो बिहारी सच सही में कितने 2 हैं, यह आपके लिए बताना है, 500, 719, 718 यह 717, त तो बिहारी साथ सही में कितने दो हे हैं, तो 32 का आपका जो सही आंसर है, आपका 32 का सही 719, कहीं कहीं पर आपके लिए 713 भी जो हैं दे रहते हैं, तो विकल्प में आपके 713 नहीं देगा हैं, यहां पर 719 दिएगा हैं, तो 719 आपके यहां पर सही आंसर है, अगर विकल्प म अंसर बताना है, कॉस्शन न 만बर 33 का right answer क्या होगा यहाँ पर तो 33 का आपका C right answer है bridge, bridge आपका यहाँ पर आंसर है बिल्कुल चाह이, कॉस्शन नमबर आपका 34 गंगा लहरी किसकी रचिना है मतीराम, ठाकोर, पदमाकर या बोधा Question no.-34 पूँचा गया है और 34 का सही+, बताना है महत्तपूण question है और इसका सहीWhen aon Question no.-35 कि नयने नचायो कहो मुसकाई लला फिर अईयो खेलन हो री तो ये Appantie के कभी कौन है सेनापती हैं, पद्मा कर हैं, घहनानंद हैं या ठाकर हैं Question no.35 है महत्वपूर्ण पंती है यह आपकी इस पंती के कभी आपके लिए बताना है कौन है इस पंती के कभी तो पदमा कर निम्नमय से अश्टचाप के कभी नहीं है सूरदास, नंददास, मलूगदास या चीत स्वामी देखें नहीं पूँचा है चाप के कभी नहीं है तो आपके हैं पर 36 का सही आंसर होगा मलूगदास आपका राइट आंसर है मलूगदास आपके हैं आपके हैं पूँचा है पुष्टी मार्ग का परवर्टान किसने क्या था तो पुष्टी मार्ग का परवर्टान किसने किया था सूर्दास, मदवाचार, बलबाचार या रामानुज़ चारे तो question number 37 का सही answer बताना है और 37 का सही answer आपका यहाँ पर right answer क्या होगा तो बिल्कुल सही सही आपका बलबाचार आपका सही answer रासो ग्रंत किस भासा में लिखे गए थे एक question महत्तुपोण है रासो ग्रंत जो हैं एक इस भासा में लिखे गए थे कलिबोली, अबिदी, ब्रजभासा या डिंगल पिंगल तो आपका है यहाँ पर 38 वा question और 38 का सही answer है आपका यहाँ पर डिंगल पिंगल डिंगल पिंगल आपका यहाँ पर सही answer है महापुराण की रचनाकार कौन है अब्दुर्रह्मान है धनपाल पुस्पदंत स्वंभू पुस्चे दंत है यहाँ पर तो बताईए question number 49 पूँचा है कि महापुराण की रचनाकार कौन है तो आपका यहाँ पर 49 का जो राइट आंसर है पुस्चे दंत आपके हैं पर राइट आंसर है विकल्प number B आपके हैं पर सही answer है question number 40 पूँचा है हिंदी खड़ी बोली किस अब्रण से विक्षे तुई है तो जो हिंदी खड़ी बोली है हिंदी खड़ी बोली यह किस अब्रण से विक्षे तुई अर्दमागदी से या सौरसेनी अर्दमागदी या पैसाची चार विकल्प दिएगा है कॉस्चिन नमबर 40 है और 40 का राइट आंसर होगा आपका हैं आपका हैं पर सौरसेनी से किस से सौरसेनी विकल्प नमबर C आपका सही आंसर है question number 41 क्या पूँचा है मतुरा, आगरा, धौलपुर, गौलियर आदी छेतर में नमिलकित में से कौन सी बोली बोली जाती है कहां पर मतुरा में, आगरा में, धौलपुर में और गौलियर में ब्रजवासा, खड़ी बोली, अबदी या बांगरू तो आपका सही आंसर एक तालेस का विकल्प नमबर एक बिरजवासा बोली जाती है इन जगाए पर जो जगाए यहां पर बताएं गई है question number 42 पूँचा है आप से यहां पर हिंदी, हिंदू, और हिंदोस्तान सब्द किस भासा की है Sanskrit, Parsi, Hindi, देशज question number 42 का आंसर बताएं हिंदी, हिंदू, हिंदोस्तान सब्द जो है किस भासा की है तो 42 का सी राइट आंसर है फारसी फारसी आपके यहां पर सही आंसर है बिल्कुल सही फारसी जोनों ने बताया है उनका राइट आंसर है कौर्वी भासा का उदाय किस से हुगा है पस्चमी हिंदी से, पूर्वी हिंदी से, राजिस्तानी या ब्रज भासा से तो question number 43 का आंसर बताना है तो कौर्वी भासा का जो उदाय हुगा किस से हुगा तो 43 का आपका एक राइट आंसर है पस्चमी हिंदी बिल्कुल सही पश्चमी हिंदी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा question number है आपका 44, 36 गड़ी किस भासा की बोली है तो 44 का आपका सही आंसर है यहाँ पर 36 गड़ी किस भासा की बोली है यह पूंचा तो आपका 45 का राइट आंसर है आपका यहाँ पर राजस्तानी हिंडी यानि की विकल्प नंबर B आपका यहाँ पर सही आंसर है, Question number आपका 46 पूँचा है, कि मागदी अपरंच से किस भारतिय भासा का विकास नहीं हुआ है, देखें नहीं पूँचा है आपसे यहाँ पर नहीं हुआ है, तो किस का विकास नहीं हुआ है, विहारी, असम्या, बंगाली या मराथी, 46 का अंसर होगा, आपका यहाँ पर विकल्प नमबर, आपका यहाँ पर मराथी, आपका राइट आंसर है, विकल्प नमबर D, भारत के सम्मीदान की किस अनुचियत के अंतरगत हिंदी को राज की भासा घोसित क्या गया है, तो सम्मीदान का वाई कौन सा अनुचियत है, ज सम्मीदान के अनुच्छे 399 में किस विसाइका बंडन किया गया है तो 48 का सही आंसर है कि हिंदी भासा की विकास संबंदित निरदेशों का इसमें जो है बंडन किया गया है सम्मीदान 399 में अनुच्छे 399 में भारत की प्रतम देश भासा है भारत की प्रतम देश भासा संस् पाली अब भ्रंस है, तो आपका 49 का राइट आंसर होगा, भारत की पिर्थम देश भासा पूचा है, तो पाली आपका राइट आंसर है, विकल्प नमबर बी राइट आंसर, कॉस्चिन नमबर 50 क्या पूचा गया है, देवनांगरी लिपी की सबसे बड़ी विसेश्था क्या है, कॉस्चिन नमबर 50 में आपके लिए बताना है, कि जो देवनांगरी है, इसकी सबसे बड़ी विसेश्था क्या है, तो 50 का आपका डी राइट आंसर है, सरवादिक ब्यग्यानिक लिपी होना, एक दोनी के लिए एक संकेत होना, यह जो है इसकी सबसे बड़ी या घर्यननदे, तो इंक्याउन का आपका जो सही आंसर है, इंक्याउन का क्या होगा राइट आंसर, तो बिलकुल सही, इंक्याउन का आपका विकल्प नंबर आपका बी राइट आंसर है, यानिकी रसलीन, रसलीन आपके यहाँ पर सही आंसर है, बिलकुल सही, कॉस्चिन number bound पूंचा है बरवया रामयन किसी रचिना है सूरदास नंददास तुलसी दास या किसअब दास So question number bound का right answer बताईए किवर रामयन किसी रचिना है तो bound का right answer आपका यहा裁ज होगा bound का वह आपका right answer विकल नंबर B आनि कि तुलसी दास आपका यहां पर B right answer है तुलसी दास आपका सही answer है बिल्कुल चाही question number 53 है निम ने लिखेत आ हिंदी भासी कभियों में किसका संबंध असम सी है देखे आ हिंदी भासी कभियों में पूँचा है और उनका जो संबंध है भै कहां से असम सी है तो नामदेव या संकरदेव या नरसी महता या चयतन्य तो आपका सही answer है यहाँ पर त्रेपन का बिकल्प नमबर C आनि की संकरदेव आपका right answer है question number 54 क्या पूँचा है तोड़ने ही होंगे मठ और गण सब किसकी पंती है यह आपके लिए बताना है तोड़ने ही होंगे मठ और गण सब यह जो पंती है नराला, नांगर्जू, रगवीर साहर, मुक्ती बोद तो आपका यहाँ पर सही answer है question number 54 का विकल्प नमबर आपका D मुक्ती बोद आपका यहाँ पर सही answer है बिलकुल चाहिए मुक्ती बोद आपका सही answer है question number 55 है कि राम चंद सुक्ल की अलोचिनात्मा किर्ती कौन सी इनकी अलोचिनात्मा किर्ती बताना है सुक्ल जी की कौन सी है तो बताईए यहाँ पर 4 विकल्प आपकी यहाँ पर देगा है question है question number 55 है हलो चिनात्मक किर्थी बताने तो रस्मी मान सा पच्पन का सी राइट आंसर है विल्कुल सही रस्मी मान सा आप कहाँ पर सही आंसर है Question number 56 है निमलिकित मैंसे ब्यंजनों मैंसे कौन से ब्यंजन का उच्चारन तालू से होता है एसी वाला विकल्प नंबर सी वह आपका राइट आंसर है अंगले Question क्या है तो Question number आपके यहाँ पर संताउन पूंचा गया है क्या पूंचा गया है कि दिये गए विकल्पों मैंसे उतकंठा के समनार्थी सब्द कौन से है तो संताउन का आपका जो सही आंसर है वह होगा उतक अंठा के समनार्थी पूंचा है तो उत्सुपता और अभी लासा आपके यहाँ पर विकल्प नंबर एक जो है राइट आंसर यहाँ पर है दिये गए काले अक्षर बाले सब्द का अनिकार्थी सब्द लिखिए आजकल के घरों में एक सुसज्जित कक्ष अवस्य होता है स सुसज्जित कक्षिक का आपके यहाँ पर अनिकार्थी में बताना है तो आपके यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा अन्ठाउन का तो अन्ठाउन का आपका जो डी बेठक है आपके यहाँ पर सही आंसर है बेठक आपका सही आंसर होगा Q69 है अपने महें मिया मिट्टू बनने का अर्थ बताने हैं आपके लिए यहाँ पर Q69 का सही आंसर क्या होगा 4 विकल्ब देगा है सबी लोग एक बार वीडियो को लाइक अबस्ते कलने हैं और इसी परकार की और वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें उनसर का सही आंसर है आपके यहाँ पर विकल्ब नंबर एक यानि की अपनी प्रसंसा सुयम करना अपना है अपने महें मिया मिट्टू बनना निम्न बरतिनी की दरश्ती से सुद्ध सब्द कौन सा है यहाँ पर सुद्ध सब्द का चैनल करना है साट में आपके लिए में तो करिए साट का सही आंसर आपके यहाँ पर जो होगा सुद्ध सब्द में परिच्छा इस परकाल लिखा जाता है तो यह जो है सुद्ध सब्द है यहां पर पूंचा चा चा जा जा इंगा का उच्छन होता है तो इसका ओष्ट से तालू से दंच से मुर्दा से किस से इसका जो है जो आपके लिए दिये गए हैं इन मैंसे आपके लिए बताना है इसका उच्छन कहां से होता है तो आपका 61 का राइट आंसर है तालू से विक चन की कश्चन अउन और 2 या पकर यह आंसर सैंसर है आपके यहांप्विकल्प नंबर यंहीं पूंठे का मुस्फटा का हिबहुत स्री पूंच़ ंंप य॥ा एपक्षा के लिए जींचेव मले именно कkayले बाब मिने present जाएंसर हैं बताना है तो बताइए इसमें कौन सा समास है तो ए पुस्तक भी हाथों हाथ बिग गई तो 64 का सही आंसर होगा इसमें अभी अभी भाव होगा विकल नंबर भी आपका सही आंसर यहां पर है कौस्चन नंबर आपका 65 है उसने उसे चल से पराजित किया में चल में कौन सा का रखे यहां पर बताने है करता अपादान करण या कर्म है तो कौस्चन नंबर 65 है 65 का सही आंसर है आपका यहां पर करण होगा विकल नंबर भी राइट आंसर है तत्सम सब्द है यहां पर तत् उम्रित, काथ, माता, बंदर, तो आपकventy आपर सहिए आन्सर हे 66 का विखल्प नंबर है Mohon Ka आम्रितअ स्जान आपक्विखल्प C नीचे दियेगा विखल्पों में इसे तत्सम सuksब्द का चैन कीजे insight ciao किनना है आम्र सहीद दूद या ख्लकी कोंसा है तत्सम सब्द तो question नंबर आपका यहाँ पर 67 है 67 का सही answer है आपका यहाँ पर क्या होका right answer विकल नंबर एक आम्र आम्र आपका यहाँ पर सही answer है मनू विसलेशन आत्मक सेली की उपन्यास कार कौन है तो मनुविसलेशन आत्मक शेली के उपन्यास कार पूछा है आपसे प्रेमचंद जी है इलाचंद जोसी रांगे रागा या ब्रेंदा बने लाल बर्मा तो क्वेस्चन नमबर आपका 68 है और 68 का आपका जो सही आंसर है क्या है राइट आंसर 68 का तो 68 का सी राइट आंसर है का बोली शेत्र चाह है तो अली गक्ल का बोली शेत्र बतानने अविदी है खड़ी बोली है अच्छचतिस गड़ी तोיכ़ नमबर 79 का सही आंसर बतान lookout question पूछा किए और इसका सही आंसर है 99 का आपका C आनिकी bridge आपके यहां पर सही आंसर होगा क्योंगर सत्तर है किस रचना का दूसरा नाम आलह घंड है तो प्रत्वी राज रासो विजय पाल रासो परमाल रासो हमी रासो बै कौन सी रचिना है जिसका दूसरा नाम आलह घंड है तो आपका सही आंसर है सत्तर का विकल्प नंबर आपका क्या होगा राइट आंसर भी राइट आंसर है यानि की परमाल रासु अस्व का पर्याबाची बता रहे हैं यहां पर यह आपका अस्व दिया है और इसका पर्याबाची क्या है तो बताए अस्व का पर्याबाची सब्द है तो एकत्तर का राइट आंसर होगा अस्व का पर्याबाची इसमें से है घोटक घोटक आपका यहां पर सही आंसर अंतरक्ष का पर्यावाची सब्द कौन सा प्रत्वी आकास या सुरप व्योम आकास अंत गगन तो आपका यहां पर अंतरक्ष का पर्यावाची पूचा है तो बहत्तर का आपका यहां पर व्योम आकास आपका भी राइट आंसर यहां पर है बिलकुल चाहिए विकल्प नंब कि रचना सेली है तो 24 आपका वेकलप नंबर एक रायट ऊंसर है जो मात्र कि समशंद है पृतिएके चलिणमें 16 मातर होती हैं उसे क्या कईती है उसको बताना है क्या काईती है तो चोहतर आपका जो सही आन्सर है उसको काहते हैं क्या काहते हैं तो आपका राइट आंसर 24 का विकल्प नंबर यहां पर सरी 14 का राइट आंसर होगा विकल्प नंबर एक यानिकी चौपाई चौपाई आपका यहां पर सही आंसर बिलकुल सही विकल्प नंबर एक right answer है सजना है मुझे सजना के लिए मैं किस अलंकार का प्रियोग हुआ है एक question मात्वण है सजना है मुझे सजना के लिए सजना है मुझे सजना के लिए मैं किस अलंकार का प्रियोग है क्सिए का नुप्रास अनुप्रास रूपक कर यहां पर 75 एंशर है यह आपके यहां पर विकल्प नंबर एक यानिकी यमक आपका राइट आंसर यहां पर होगा अंगला कॉश्चन क्या है क्या क्या गॉश्चन चेत्तर कि तरणी के ही संग तरल तरंग में तरणी डूबी थी हमारी ताल में इसमें प्रियक्त अलंकार कौन सा है तरणी के ही संग तरल तरंग में तरणी डूबी थी हमारी ताल में तो इसमें अलंकार बताना है चेत्तर का सही आंसर क्या होगा तो यमक होगा इसमें जो है यह मा कलंकार है कौश्य नंबर 77 है सम उपसर्ग का मा सम उपसर्ग का मा किस सब्दे में सुनाई पड़ता है तो संयम में गर्म संबाद या आपका संख्या 77 का आपका राइट आंसर होगा तो आपका सही आंसर है संबाद संबाद यानि कि विकल्प नंबर भी आपका राइट आंसर है मुझे किस पिरकार का सर्वनाम है मुझे यह आपका दिया है मुझे मैं किस पिरकार का सर्वनाम है उत्तम पुरोष अ आपका सही आंसर यहां पर है, मीरा जोर से हसी एह बाग के किस किरिया का समूचित उधारन हैं, अकर्मक, प्रियनार्तक, दुईकर्मक या सकर्मक, तो 89 का आंसर बताना है, और 89 का सही आंसर है, मीरा जोर से हसी एह बाग के किस किरिया का समूचित उधारन है, तो आपका अकर् पक राइट आंसर है 89 का विकल्प नमबर एक, कौस्चे नमबर 80 क्या पूंचा है, कौन साब आग के असन्य भूतकाल में हैं, यह आपके लिए बताना है, कौस्चे नमबर 80 का सही आंसर, सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक बसे कर लें, कौस्चे नमबर 80 है, और 80 का सही आंसर है, मैंने आम खाया, विकल्प नमबर, डी राइट आंसर है, यह जो है, असन्य भूतकाल है, यह बाग के, आज का अर्थ क्या होता है, आज का अर्थ बताने हैं, आपके लिए यहाँ पर चार विकल्प दिये गए हैं, तो आज का अर्थ बताना है, बताए क्या है इस बात क्में खालिस्तान अभियब पद है तो हैं अपने हमेसा घीत तो इस चारवे कलबं हैं इसमें आपके लिए खालिस्तान बताने कि कालिस्तान बाक्य में क हालिस्तान अभियब खैड़े तो कि अआनसर 82 का विखल नंबर यहां पर हमेसा क्राइट आंशर होगा Question प्रियुक्त प्रत्य at jurorsion of 1883 है कि उद्गं की दरश्टी से अमीर है देशसब्द है जात्व सब्द है सब्द है अमीर आपको बताना है अमीर क्या है ये कौनसा सब्द है और आपका राइट आंसर क्या होगा 23 का सही सथ आंसर बताना है तो 23 का आपका बिदी एसा सब्ध है किया सब्द है कॉस्ट् Marshall 84 डिंव्नम addressed 吉Worlds employer सब्द में प्रियोगत प्रत्य कौन सा है एरा ए रा इ दो लोटी रा इसमें आपके लिए प्रत्य बताना है इसՏ सब्णस में प्रियोगत प्रत्य कौन सा है तो 84 का आपके लिए पता होगा लुटेरा में आपका जो प्रत्य है वह कौन सा है तो आपका राइट आंसर एरा लुटेरा विकल्प नमबर आपका यह यहाँ पर सही आंसर है सुद्ध वर्तिनी वाला सब्द कौन सा है बताईए सुद्ध वर्तिनी यहाँ पर आपके लिए चेहन करना है कॉस्ट क्वाश्य नमबर 86 फिर्थी बर्स नदी में बाढ़ आ जाती है बाग्चिमें किस अतित new यंद्द IPS यान्य कीलब नमबर आपका दिपर राइट यह सब्सक्राइबitez तो कर्म Kickstarter वालबाक्ष्ण टॉछ our 한국 यह चूंसा है कि रहे ही तो यह निक्द नहीं सकते बिल्ली कि के हाँ तो चूहा मारा गया उससे सब कुछ बता दें 87 का सही आंसर है बिली के हाँ तो चूहा मारा गया एक कर्म बाच्चे वाला बाक्ये है तो विकल्प नंबर सी राइट आंसर है पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प है पुल्लिंग परिवर्तन का सही विकल्प पर चुनना है यहाँ पर कौश्य नंबर 88 में और 88 का आपका जो सही आंसर है बै क्या है सामग्री समराट आपके यहाँ पर राइट आंसर होगा विकल्प नंबर हाँ विकल्प नंबर एक नवासी नवासी का राइट आंसर है अर्दू सब्थ स्वादा का बहुबचन में क्या रूप होता है यहां पर क्या हो जो है आपका विकल्प नंबर भी राइट आंसर है निमने लिखे सब्दों में से विशेशन को पहचानिए मजहब पीड़ा नैतिक आकास तो कौस्च नंबर 90 है और 90 का सही आंसर है आपका की विशेशन को यहाँ पर पहचानना है तो 90 में आपका जो विशेशन है वह नैतिक कौन सा है नैतिक आनिकी विकल्प नंबर आपका यहाँ पर सही आंसर है सन्या सब्द में कौन उपसर्ग है सम सनी सम यास तो आपका 91 तो इसका सही आंसर क्या है सन्या सब्द में उपसर्ग पूंचा है उपसर्ग है तो कौन सा उपसर्ग है आपर बताना है तो आपका यहा दरारा यह नो है दस है तोको इसका सई आंसर क्या होगा भरत मुनि जी ने डुवे हो कि संस्था माणी है तो सभी के लिए पता है कितनी मानी है तो विकल्थ नमबर एक आपका इहाँ पर सई आंसर है question number 93 पूरी तरह यहां पर क्या होगा तो 93 का विकल नंबर इसमें प्राहा उत्तरपद प्रधान होता है यह तत्प्रो समासे संबंदित है यह कतन पूरी तरह से विध्यारती उधारन है ब्रद्धी स्वरसंदी का व्यंजन स्वरसंदी का या गुण स्वरसंदी का या दीर्ग स्वरसंदी का विध्यारती बहुत चल question है विध्यारती और इसका सही answer होगा इसका संदी विच्छित बताना है आपके लिए तो आपके हैंपर right answer है क्या right answer 95 का विकल्प नमबर B विकल्प नमबर B यानि की बदु धन उर्मी आपके हैंपर सही answer होगा यहां से आप आपसे पूँचा गया है कि कॉस्चन आपके 96 से 100 तक यह गद्यांस पढ़कर यहां पर कॉस्चन पूँचे गए हैं तो हिंदी साहित इतिहास को चार भागों में बाटा गया है आदिकाल में भक्तिकाल, रितिकाल और आदुनेकाल फिर आपको यहां पर गद्यांस दिया गया है कि भक्तिकाल के संते कभी सूरदास जी को कौन नहीं जानता भक्तिकाल के कृष्ण आपासक सूरदास जी ने सूर सागर सूर सारावली साहित लेरी आदी अनुमोल खजाना हिंदी साहित को दिया है उनके पदों में बासल सिंगार सांतरस के भावपराप्त होते हैं उनके लिए कहा गया है कि सूर सूर तुलसी ससी उडगन के सबदास के अश्टचाप के सर्फसेष्ट कभी हैं उनके कभी की विसेष्टा एह है कि बेग गेग पद हैं और उनकी अधेक्तर रचना ब्रेज सब्हेज इसमय लेगा पाकर अमर हैं तो यह अपका ये गध्यास और अब इससे कौस्ट हैं बनते हैं हिंदि साइट के वे इत्यास को कितने भागों बांटा गया तो सभी के लिए पता है कि हिंद्धी साहित केति हाष को चार भागों में बाटा गया है तो 96 कविकल्प नमबर आपका भी राइट आंसर होगा सूरदाश जी कौन से काल के संत कभी है यह आपके लिए बताना है तो आपका 97 का सही आंसर सभी के लिए पता है कि सूरदास जी जो है कौन से काल के है तो आपका सही आंसर विकल्प नमबर एक भक्तिकाल बिल्कुल सही भक्तिकाल राइट आंसर है नमनल के तरचना में ऐसे कौन सी रचना सूरदास जी की नहीं है देखे, आपसे यहाँ पर 98 में नहीं पूंचा है, तो नहीं में बताना हैं आपके लिए 98 का सही आंसर क्या हो, साहित लेहरी है सूरदास जी की सूरसारावली, ये सूरसागर भी है और रमेनी आपका राइट आंसर होगा, ये आपका विकल्प नंबर ये राइट आंसर है, य आपका 99 क्या पूंचा गया है यहां पर 99 सूर्दास की पदों में कौन सा रस नहीं पाए जाता है सिंगार सांथ बासल भयानक रस तो रस नहीं पाया जाता है तो इनके जो मतलब इनकी पद रहती है सूर्दास जी की जो पद है इसमें जो भयानक रस यह नहीं पाए जाता है विकल्प नमबर आपका D यहाँ पर सही आंसर होगा question number 100 सूर सर तुलसी उसी उडगन के सब्दास इस पंती में उडगन का क्या अर्थ होता है तारे प्रत्वी चंद्रमा या समद्र उडगन इसका अर्थ बताना है तो इसका अर्थ क्या होता है तो आपका बिल्कुल सही आपका सही आंसर होगा तारे इसका अर्थ होता है क्या होता है तारे तो आपका विकल्प number 1 right answer यहाँ पर है तो इस परकार अपनी यहाँ पर बहुत भी महत्तुपूर्ण question complete हुए है और यह अपना practice set 8 था इसके पहले के आपकी practice set upload हो चुके है चैनल पर playlist बनी है वहाँ पर आप जाएए और देखिए और इसी तरह कि और बहुत सारे आपके लिए वीडियो देखना है तो आप हमारे चैनल को subscribe बस्ते कलने बेल आइकन दबाएं वाल पर click करें ताकि वाल वीडियो की जानकारी आप कहां तक पहुंचे तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी लोग वीडियो को like और share अब अस्ते करें तो आज की वीडियो में बस इतना ही सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जय हिंद